एक तिहाई अलग करने का क्या नियम है? क्या ये सभी को अलग करना होता है, ये मैंडेटरी है, ये क्या है?
नहीं नहीं, अगर मैं एक मुस्लिम हूँ और मैं अपनी वसीयत बनाना चाहता हूँ और मैं चाहता हूँ कि मैं अपनी सारी property अपने बेटे को दे दूँ या बेटी को दे दूँ, मैं ऐसा नहीं कर सकता, क्योंकि वो कहते हैं वसीयत से आप किसी को सजा नहीं दे सकते जिसका उत्तराधिकार था। मतलब आप समझ लो मेरे, मेरी property अगर मैं वसीयत नहीं, मतलब पांच जनों में बंटनी थी, वसीयत बना के मैं किसी एक को दे रहा हूँ या किसी स्ट्रेंजर को दे रहा हूँ, तो ये तो उन लोगों के साथ गलत हुआ ना जिनको मिलनी चाहिए।
ओके।
वो वो अधिकार कुरान नहीं देता। कुरान कहता है आप मैक्सिमम एक तिहाई हिस्सा अपनी property का वसीयत से डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हो। और इसमें भी शिया और सुन्नी में डिफरेंस है। शिया लॉ में ये एक तिहाई आप किसी को भी दे सकते हो, चाहे बेटा हो, बेटी हो, फादर हो, वाइफ हो, किसी को भी दे सकते हो। मतलब आप जो दो तिहाई में जो लीगल हेयर्स हैं उनको भी दे सकते हो। पर सुन्नी लॉ में ये उन लोगों को नहीं दे सकते एक तिहाई जिनका नाम ऑलरेडी टू थर्ड में आ रहा है, राइट। तो जो शिया लॉ है वो अलग है, सुन्नी लॉ अलग है Muslims में भी। तो वो भी आपको थोड़ा देखना पड़ेगा कि हम शिया मुस्लिम है या सुन्नी मुस्लिम है।
हम्म ठीक है, अब मुझे ये बताइए कि क्या कोई मुस्लिम माता-पिता अपनी पूरी संपत्ति बच्चों को देने के बजाय डोनेट भी कर सकते हैं?
लाइफ टाइम में आप कुछ भी कर सकते हो, पर लाइफ टाइम के बाद, मृत्यु के बाद तो आप एक तिहाई दे सकते हो, बाकी दो तिहाई तो इसी हिसाब से बटेगी, चाहे आप कुछ भी करो।
ओके।
एक तिहाई आप डोनेट करना चाहो डोनेट कर दो, राइट, पर दो तिहाई आप उनका अधिकार नहीं ले सकते जिनका नाम कुरान में लिखा है कि उनके ये, ये शेयर्स हैं, या मुस्लिम सक्सेशन एक्ट 1937 में इंडिया में लिख के दिया।
हम्म अब एक मुस्लिम महिला के क्या अधिकार होते हैं? अब अब जब मैं महिला की बात करती हूँ, मुझे पता है आप मुस्कुरा रहे हैं क्योंकि मैं हमेशा जानना चाहती हूँ कि महिलाओं के क्या अधिकार हैं। इसमें बहन भी हो गई, ठीक है, बेटी भी हो गई और बहू भी हो गई। यानी एक व्यक्ति की बहन होगी, क्या उनको उनको अपने पेरेंट्स से जो होगा, भाई बहन के बीच की बात मैं कर रही हूँ, बेटी है तो क्या अधिकार है, और बेटी की अगर शादी होगी तो क्या अधिकार है, और एक घर में जो बहू होती है तो उसके क्या अधिकार होते हैं?
तो पहले तो इसमें शादी से अधिकार चेंज नहीं होते। अनमैरिड डॉटर और मैरिड डॉटर के सेम अधिकार हैं, चाहे शादी हो या ना हो। आपको अगर अपने भाई से आधा हिस्सा मिलना है तो मिलना है, चाहे आपकी शादी हो या ना हो। अगर आप ओनली डॉटर हो, आपको आधा हिस्सा पूरी property में मिलना है तो मिलेगा मिलेगा। अगर आप खाली बहनें हैं और आपको पिता से संपत्ति मिल रही है तो दो तिहाई property आपको मिल जाएगी, बाकी एक तिहाई कैसे बटेगी वो अलग तरीका है। तो वो जो मैरिज है उससे अधिकारों में कोई फर्क नहीं पड़ता। अब एक एक लेडी है, मैंने एक बार एक, एक, एक मुस्लिम स्कॉलर से पूछा कि आपके यहाँ डॉटर्स का हिस्सा आधा क्यों है सन से, तो उन्होंने मुझे एक बड़ी अच्छी बात बताई। कहते हमारे यहाँ डॉटर को कई जगह से वेल्थ मिलने के चांसेस हैं, है ना। अपने हस्बैंड से मिलेगा वन फोर्थ या वन एट्थ, राइट। अपने फादर से मिलेगा आधा, अपनी मदर से मिलेगा आधा भाई से, और अगर उसके ऐसा कोई भाई है जिसके कोई बच्चे नहीं है उसका भी आधा मिलेगा। तो कई जगहों से पैसे मिलेंगे, और जब कई जगह से पैसे मिलते हैं वो सिक्योरिटी ज़्यादा क्रिएट करते हैं, क्योंकि आप किसी एक पे निर्भर नहीं कर रहे property लेने के लिए। तो आप अगर देखें तो Muslims में इनहेरिटेंस में तो मुस्लिम लॉ फीमेल्स के लिए प्रीवियसली जो तुम जो पहले का टाइम था उसमें बहुत अच्छा था, राइट। आज हो सकता है उसमें संशोधन की ज़रूरत है, बराबरी का अधिकार होना चाहिए या नहीं चाहिए, वो डिबेट का विषय है। पर जिस टाइम बना था लॉ, कितना प्रोग्रेसिव माइंड था कि हम अपनी बेटियों को, अपने अपनी वाइफ्स को, अपनी मदर को हम अधिकार देंगे और लिखा हुआ अधिकार देंगे, राइट।
हम्म।
सबसे ज़्यादा कितने फॉरेन स्कॉलर्स ने लिखा है कि जितना कोडिफाइड मुस्लिम लॉ है एंशिएंट हिस्ट्री में, उतना कोडिफाइड कोई भी लॉ है। इसमें हर एक सिचुएशन के लिए एक वो बनाया गया।
हम्म, हम्म।
और आपको मतलब मुझे अजीब सा लगता है बताते हुए, जब मुस्लिम लॉ पढ़ने की बात आती है कॉलेजेस के एग्जाम में तो जनरली बच्चे इसको स्किप कर जाते हैं, क्योंकि इतना कॉम्प्लिकेटेड है, इतना कॉम्प्लिकेटेड है, वो कहते हैं जी इसको समझना बहुत मुश्किल है। पर इसका मतलब उस वहाँ पे इतने रूल्स बने हुए हैं कि अगर ये नहीं होगा तो ये होगा।
मतलब बहुत ही सारी चीजें वेल डिफाइंड हैं, कुछ छोड़ी नहीं गई है किसी बात को, हर बात को।
वेरी वेल डिफाइंड है, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं छोड़े,
और ये बहुत अच्छी बात कही आपने कि महिलाओं को अलग-अलग रोल में जो है वो संपत्ति का हिस्सा मिल रहा होगा। वो कहीं बहन होंगी, कहीं माँ होंगी, कहीं वो बेटी होंगी, तो उस हिसाब से उनके अधिकार होंगे।
राइट।
ये बड़ी अच्छी आपने बात की। अब मुझे ये बताइए कि अगर कोई पेरेंट अपने एक बच्चे को जो है वो अपने जीवित रहते ही एक हिस्सा दे दे, क्योंकि उनका फेवरेट बच्चा है या उनको ऐसा लगता है उसे ज़रूरत है, तो जब उनका इंतकाल हो जाएगा पेरेंट्स का, तब क्या होगा? और भी बच्चे हैं, मान लीजिए तीन बच्चे, उसमें से एक को ज़्यादा दे दिया।
लाइफ टाइम में गिफ्ट अनलिमिटेड अमाउंट का अलाउड है, उसमें कोई पाबंदी नहीं है। तो मेरा एक बेटा है, मैंने उसको अपनी सारी सारी अपनी जायदाद अपने जीवन काल में ही दे दी, गिफ्ट में कोई दिक्कत नहीं, पर डेथ के बाद डिफाइंड है, राइट। तो आप आप गिफ्ट कर सकते हो, पर गिफ्ट करना चाहिए या नहीं वो अलग बात है, क्योंकि फिर आ, आप क्या करोगे, आपका तो अधिकार उस गिफ्ट तो वन वे स्ट्रीट है।
नहीं, पर वो जो गिफ्ट दे दिया, मान लीजिए संपत्ति का एक हिस्सा गिफ्ट दे दिया, अब जब उनकी मृत्यु हो जाती है, उनका इंतकाल हो जाता है, तब क्या होगा?
हाँ।
वो वो उसी बच्चे के नाम रहेगी या उसका भी डिवीजन फिर तीन बच्चों में होगा?
नहीं नहीं नहीं, वो तो अब तो हो गया, जो गिफ्ट गिफ्ट is transfer होगा
वो हो गया, और उसके अलावा जो बची है संपत्ति फिर उसका बंटवारा होगा।
उसका बंटवारा होगा, और इस बच्चे का अधिकार कम नहीं होगा अब उसमें कि उसको ऑलरेडी गिफ्ट मिल चुका है।
पेरेंट्स चाहें भी तो मुस्लिम उत्तराधिकार कानून उन्हें ये अलाउ नहीं करता कि वो एक बच्चे को अ, अपनी वसीयत में ज़्यादा हिस्सा दें, दूसरे को कम दें। मतलब एक आपको एकाग्रता रखनी है।
प्रिया मैम, प्रियंका मैम, असल में क्या है, जो लॉयर्स है ना वो रास्ते निकाल लेते हैं।
राइट। तो मेरे पे एक मुस्लिम कपल आया, मैं आपको केस सुनाता हूँ। वो दोनों आईएएस ऑफिसर्स थे दिल्ली में और उन्होंने बहुत सारी property अपनी थी, उनकी पैतृक संपत्ति थी और अपनी क्रिएट करी हुई थी। उनकी प्रॉब्लम क्या थी, उनकी एक ही बेटी थी, राइट। अगर आपकी एक बेटी है, मैंने आपको बताया पचास परसेंट से ऊपर वेल्थ उसको नहीं दे सकते, ये मुस्लिम कानून कहता है। और क्योंकि ये, अ, सुन्नी मुस्लिम थे तो ये एक तिहाई की विल भी उस बेटी के नाम नहीं बना सकते थे, वो भी लीगली इनवैलिड हो जाती। तो ये हमारे पे आएगी, कोई तरीका बताइए जिससे कि हम ये सारी property अपनी बेटी को देना चाहें, जो कि एक लॉजिकल पर्सन, कोई भी पेरेंट चाहेगा कि मेरे बाद मेरे बच्चे पे ही जाए, राइट, और किसी को ना मिले। तो ये हमारे पे आए, हमने मुस्लिम कानून देखना शुरू करा। हमें दो तरीके मिले जिससे कि ये कर सकते थे। एक तरीका थोड़ा मुश्किल था, एक तरीका थोड़ा आसान था। अब पहले मैं मुश्किल तरीका बताता हूँ। मुश्किल तरीका क्या था, हम इनकी एक ट्रस्ट बनाते जिसको मुस्लिम्स में वक्फ कहते हैं। वक्फ एक ऐसी ट्रस्ट है जो एक मुस्लिम बनाता है जिसमें अल्टीमेट बेनिफिशियरी गॉड है। तो आपने कहा जब तक मेरे बच्चे जिंदा रहेंगे वो उसके बेनिफिशियरी रहेंगे, उसका उनके बच्चे जिंदा रहेंगे वो बच्चे, अगर कोई जिंदा नहीं रहा तो सारी property अल्लाह के नाम कर देंगे हम और ये किसी मस्जिद वगैरह में डोनेट हो जाएगी, उसे कहते हैं वक्फ, राइट। तो ये एक वक्फ बना सकते हैं, या ये प्राइवेट फैमिली ट्रस्ट भी इंडिया के कानून के अनुसार बना सकते थे, पर
तो Muslims बना सकते हैं ट्रस्ट भी?
बिल्कुल बना सकते हैं। और Muslims में दो टाइप की ट्रस्ट बन सकती है, तो प्राइवेट फैमिली ट्रस्ट बन सकती है या वक्फ बन सकता है।
ओके।
और वक्फ में फ़ायदा क्या है कि परपेचुअल बन सकती है, क्योंकि अल्टीमेट बेनिफिशियरी गॉड है ना, तो आप परपेचुअल बना सकते हो, जो लॉ ऑफ परपेचुअलिटी को ब्रेक कर देगी।
हम्म हम्म। ठीक है।
दूसरा तरीका हमें जो मिला, जो आसान तरीका था, हमने इस मुस्लिम कपल से पूछा क्या आपने अपनी शादी को रजिस्टर कराया है? उन्होंने कहा जी नहीं कराया। हमने कहा फिर एक बहुत आसान तरीका है, आप मैरिज रजिस्टर ऑफिस में जाइए और अपनी शादी को स्पेशल मैरिज एक्ट 1954 में रजिस्टर करा लीजिए। एक आपकी दो तरीके की शादी आप कर सकते हो, एक होती है आपकी पर्सनल लॉ की शादी और एक होती है इंडियन लॉ की शादी। इंडियन लॉ की शादी को कहते हैं स्पेशल मैरिज एक्ट। तो जैसे ही एक कोई भी इंडियन अपनी शादी स्पेशल मैरिज एक्ट में रजिस्टर कराता है, उसके ऊपर के इनहेरिटेंस लॉ चेंज हो जाते हैं। अब वो इंडियन सक्सेशन एक्ट से गवर्न होएगा। अब वो ना मुस्लिम से होगा, ना हिंदू से होगा, ना क्रिश्चियन से होगा, किसी से नहीं होगा।
हम्म हम्म।
उसके ऊपर एक्ट क्या लग गया, इंडियन सक्सेशन एक्ट। तो हमने इनकी शादी को रजिस्टर कराया under the special marriage act, और उसके बाद हमने कहा अब आपको विल बनाने का पूरा अधिकार है, किसी के नाम भी बना दीजिए, राइट, क्योंकि वो विल वैलिड हो गई।
और वो इंडियन सक्सेशन एक्ट के तहत बनाएँगे।
और इनका हमने रिलीजन चेंज नहीं कराया, दे आर स्टिल Muslims, पर इनकी जो एप्लीकेबल लॉ है वो चेंज हो गई, क्योंकि अब ये इंडियन लॉ से गवर्न हो रहे हैं, पर्सनल लॉ से गवर्न नहीं हो रहे, राइट।
ओके।
तो ये एक तरीके से आपने यूसीसी प्रीएम्प्ट कर दिया, राइट। तो आप, तो हमने उनसे वो, वो विल बनवाई और हमने कहा कि जो मैरिज सर्टिफिकेट है इसको बहुत ध्यान से रखिएगा, क्योंकि इस मैरिज सर्टिफिकेट की वजह से ये विल वैलिड है।
अगर आपकी ये बेटी उस टाइम
तो आपने उन्हें एक रास्ता निकाल करके दे दिया जो हर तरह से वैध था, लीगल था।
राइट राइट
ओके, तो कुछ ऐसे ही रास्ते जो है हमारे दर्शक भी आपसे जानना चाहते हैं, तो सवाल लेते हैं हमारे दर्शकों का। वैसे आगे बढ़ने से पहले आपको बता दूं कि अगर आप चाहते हैं कि दीपक जी आपके सवालों का जवाब दे, सक्सेशन प्लानिंग से जुड़ा हुआ हो, विल प्लानिंग से जुड़ा हुआ हो, ट्रस्ट प्लानिंग से जुड़ा हुआ हो, तो आप कैसे भेज सकते हैं अपने सवाल। आप हमें व्हाट्सएप कीजिए nine three triple one two one eight seven four पर, या फिर आप हमें ईमेल कर सकते हैं money nine query at T V nine dot com पर, या फिर अगर आप ना ईमेल करना चाहते हैं ना व्हाट्सएप करना चाहते हैं तो यूट्यूब है ना, या कमेंट बॉक्स में अपने क्वेश्चंस हमें ज़रूर भेजिएगा, हम आपके क्वेश्चंस को शामिल करेंगे, दीपक सर को बताएंगे कि आप ये जानना चाहते हैं, और दीपक सर बहुत ही सच्चे दिल से मेहनत करते हैं कि सबको सही जानकारी मिल सके। So Deepak sir, thanks to you once again कि आप कोई भी मेरे मुश्किल सवाल को जो कभी-कभी आप मुस्कुरा देते हैं, पर मुझे पता है कि मैं कुछ ऐसे सवाल पूछती हूँ तो सर कहते हैं कि ये कहाँ से ढूंढ करके लाई हो। लेकिन चलिए, अब मैंने बहुत सवाल पूछ लिए, अब मैं समीर जी का क्वेश्चन लेकर आती हूँ मुंबई से। सो, समीर जी पूछ रहे हैं कि क्या sharia kanun में कोई ऐसा कानूनी तरीका है जिसमें कोई मुसलमान अगर चाहे तो विरासत के नियमों का उल्लंघन किए बिना अपनी संपत्ति का एक तिहाई से अधिक हिस्सा दान में दे सके?
दान में दान में दे सके बच्चों को दे सके?
इन्होंने तो दान ही पूछा है, दोनों ही बता दीजिए आप।
ठीक है। तो मुस्लिम कानून में शिया और सुन्नी में थोड़ा सा डिफरेंस है। वन थर्ड से ऊपर की विल बनाई जा सकती है किसी के भी फेवर में, प्रोवाइडेड बेनिफिशरीज उसका कंसेंट दें, राइट। जो बाकी लोग हैं, जो लीगल हेयर्स हैं आपके दो तिहाई वाले, अगर वो एग्री करें कि जी हाँ इनकी वन थर्ड की विल हमें मंजूर है, तो वो विल वन थर्ड से ऊपर हो सकती है किसी के भी फेवर में। पर इन दोनों में एक डिफरेंस है। शिया कानून में ये कंसेंट प्री डेथ भी हो सकती है, उस व्यक्ति की मृत्यु से पहले की कंसेंट वैलिड है। सुन्नी कानून में ये कंसेंट डेथ के बाद ही होनी चाहिए, प्री डेथ कंसेंट वैलिड नहीं है। और मोर लाइकली कोई आदमी आपको कंसेंट कब देगा? जब आप जिंदा होगे।
हम्म, हम्म।
बाद में मिल सकती है पर उसकी संभावना कम हो जाती है। तो इसलिए उस तरीके से भी शायद Shia law more practical in nature है कि आदमी ने जीते जी बाकी लीगल हेयर्स को मनाया कि मैं इतना ये करना चाहता हूँ, आप कंसेंट दो, लिखित कंसेंट या मौखिक कंसेंट, क्योंकि Muslims में ओरल विल भी वैलिड होती है।
तो ये दान के लिए हो सकती है, किसी के लिए भी हो सकती है।
ये दान के लिए, बच्चों के लिए, किसी के भी फेवर, किसी के लिए भी
आप मतलब उस वन थर्ड रूल को अगर आप उसको ओवर रूल करना चाहते हैं तो आप सबसे परमिशन लेंगे,
करना चाहते परमिशन लेंगे, और वो ज़्यादातर परमिशन अच्छा है वो लिखित लें। शिया हो तो प्री डेथ परमिशन वैलिड है, सुन्नी है तो पोस्ट डेथ परमिशन ही वैलिड है, प्री डेथ की कोई वैल्यू नहीं।
ओके, चलिए, thank you for this clarity sir. आप चलते हैं शबाना जी के सवाल की तरफ। मैं अपनी संपत्ति का एक बड़ा हिस्सा अपनी बेटी के लिए छोड़ना चाहती हूँ, क्या मैं अपनी वसीयत में एक तिहाई प्रतिबंध से बचने के लिए अपने जीवित रहते उसे संपत्ति गिफ्ट में दे सकती हूँ?
बिल्कुल दे सकती हैं आप, आप कितने भी अमाउंट की संपत्ति उसे गिफ्ट में दे सकती हैं। पर मैं आपको उससे भी अच्छा तरीका बताता हूँ, आप ट्रस्ट बनाएं ट्रस्ट में property को ट्रांसफ़र कर दें, वो गिफ्ट बेटी को ना करके ट्रस्ट को करे, उस ट्रस्ट में आप और आपकी बेटी दोनों बेनिफिशरी बन जाएं, राइट। और हम कहेंगे जो सर्वाइवर है वो उसको आ, ले लेगा property को। तो उसमें फ़ायदा क्या होगा आपका? आपके जीवित रहते हुए आपका अधिकार है पूरा, राइट। क्योंकि मैंने पहले भी आपसे कहा था, पहले अपना नकाब पहने फिर साथ वाले की सहायता करें। तो आपको बहुत ज़रूरी है आप उस पर कंट्रोल बनाए रखें जीवित रहते हुए, और इस इस रिस्ट्रिक्शन को भी ओवर रूल कर लें। तो आपने जीते जी ट्रस्ट में ट्रांसफ़र किया, अपना और अपने आप को और अपनी बेटी को इसका बेनिफिशरी बनाया, आप दोनों इसके ट्रस्टी बन सकते हैं अगर आपकी बेटी मेजर है, नहीं तो आप किसी एक जने को और इसमें ऐड कर लें, उसको ट्रस्टी बना लें, और उसमें लिखें हमारे में से जो सर्वाइवर होगा वो सारी property इनहेरिट कर लेगा। अब ये एक तिहाई का रूल नहीं रहेगा, आप पे लागू नहीं होगा, क्योंकि ये डेथ के बाद ट्रांसफ़र नहीं हो रहा, डेथ से पहले ही ट्रांसफ़र हो रहा है। और गिफ्ट तो अनलिमिटेड अमाउंट का अलाउड है, हिंदूज मुस्लिम क्रिश्चियन कोई भी हो।
ये एक तिहाई का जो रूल है, इससे जुड़ा अगला सवाल भी है डॉक्टर साहब, तो मुझे ये बताइए, एक तिहाई का रूल क्या काफी हिंड्रेंस पैदा करता है और इसके, इसको रखने के पीछे कोई रैशनल है क्या? क्योंकि आपने समझा होगा पूरा ये लॉ।
वो रैशनल मैंने आपको बताया नहीं, रैशनल यही है कि प्रॉफिट मोहम्मद ने कहा कि मैं किसी को विल्स के साथ, विल से किसी के साथ अन्याय नहीं करने दूँ।
ओके।
वही बेसिक रूल है कि भाई विल बनाकर आपने कहा मुझे ये बेटा ज़्यादा प्यारा है, दूसरा कम प्यारा है, आपने सारी property उसको दी तो दूसरे का तो अन्याय है ना किसी तरीके का, राइट।
हम्म।
तो उस अन्याय को उन्होंने दूर करने के लिए उन्होंने कहा नहीं, एक तिहाई से ऊपर की विल आप नहीं बना सकते, बाकी जो जो आपके लीगल हेयर्स हैं, जो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, उनको जाएगा ही जाएगा शेयर।
ठीक है, चलिए तो अब देखते हैं फिरोज जी क्या पूछ रहे हैं। पूछ रहे हैं कि क्या मैं अपने जीवन काल के दौरान अपनी एक तिहाई से अधिक संपत्ति को फैमिली ट्रस्ट में ट्रांसफर कर सकता हूं ताकि ये सुनिश्चित हो सके कि मेरी मृत्यु के बाद उसे मेरी इच्छा के अनुसार ही बांटा जाए, ना कि शरिया के कानून के हिसाब से। चलिए फिरोज जी ने एकदम दीपक सर की जो है दिल की बात जो है वो समझ ली है, क्यों?
तो बिल्कुल आप कर सकते हैं और आपको करना भी चाहिए। या आप प्राइवेट फैमिली ट्रस्ट भी बना सकते हैं और वक्फ भी बना सकते हैं, प्राइवेट वक्फ है ना, उसे वक्फ बोर्ड्स के साथ कंफ्यूज मत करिएगा। प्राइवेट वक्फ, जो प्राइवेट ट्रस्ट Muslims की बनती है उसे वक्फ कहते हैं। और आप इंडियन कानून के अनुसार भी प्राइवेट फैमिली ट्रस्ट बना सकते हैं, उसमें अपने जीते जी कितना भी गिफ्ट उस property का कर सकते हैं, जो कि आपके बाद आपके उत्तराधिकारियों को मिलेगा और उसके बाद उनके उत्तराधिकारियों को मिलेगा। और वो आप कंडीशंस डिफाइन कर सकते हैं ये property कैसे ट्रांसफर होगी ओवर जनरेशन्स।
चलिए अगला सवाल नफीसा जी का लेते हैं। नफीसा पूछ रहे हैं, अगर मुझे अपने वारिसों से सहमति मिल जाए तो क्या मैं sharia kanun के तहत वसीयत में अपनी संपत्ति का एक तिहाई से अधिक हिस्सा किसी और, किसी गैर उत्तराधिकारी को कानूनी रूप से दे सकती हूँ या नहीं?
हाँ, पर मैंने पहले भी बताया, ये कंसेंट जो है अगर आप सुन्नी हो तो डेथ के बाद चाहिए, अगर शिया हो डेथ से पहले चाहिए। आप किसी को भी दे सकते हैं, पर कंसेंट लीगल एयर्स की ज़रूर चाहिए। उसके बिना आप एक तिहाई से ऊपर की वेल्थ विल से किसी गैर को नहीं दे सकते, गैर को क्या अपने को भी नहीं दे सकते इन सुन्नी लॉ।